Welcome everyone to our YouTube channel. आज के वीडियो में how to draw hyperbola ये टॉपिक का यूनिवर्सिटी एग्जाम में पूछे जाने वाला most important question number one study करेंगे। तो देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन हमें ड्रॉ करना है। क्वेश्चन में क्या लिखा है वो हम पहले पढ़ेंगे। क्वेश्चन में लिखा है a point P is 15 mm and 25 mm respectively from two straight lines which are at right angles to each other. Draw a rectangular hyperbola from P within 5 mm distance from each line. तो चलो इसका सॉल्यूशन हम ड्रॉ करेंगे। अब जाहिर सी बात है ये रेक्टेंगुलर hyperbola का क्वेश्चन है, क्योंकि क्वेश्चन में ही लिखा है रेक्टेंगुलर hyperbola. देखो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसमें लिखा नहीं होता है कि वो hyperbola का प्रॉब्लम है कि एलिप्स का प्रॉब्लम है कि पैराबोला का प्रॉब्लम है कि साइक्लॉइड का प्रॉब्लम है, तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कंफ्यूज होते हैं। क्वेश्चन पढ़ने के बाद भी उनको ये समझ में नहीं आता कि ये किस टॉपिक से रिलेटेड है और कैसे सॉल्यूशन ड्रॉ करना। लेकिन कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिनमें ऑलरेडी दिया होता है तो सॉल्व करना और आसान हो जाता है। तो यहाँ पे ऑलरेडी गिवन है कि ये रेक्टेंगुलर hyperbola का प्रॉब्लम है। तो चलो यहाँ पे रेक्टेंगुलर hyperbola हम ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे देखो पहले आपको रफली बता देते हैं, फिर हम आपको फेयरली ड्रॉ करके बताते हैं। तो यहाँ पे रेक्टेंगुलर hyperbola जो ड्रॉ करना है वो पॉइंट पी का ड्रॉ करना है। देखो यहाँ लिखा है, और ये जो पॉइंट पी है ये 15 mm एंड 25 mm दूर है फ्रॉम टू स्ट्रेट लाइंस, और ये जो दोनों स्ट्रेट लाइंस है ये right angle to each other है। इसका मतलब अगर हम टू स्ट्रेट लाइंस यहाँ पे ले ले, ये पहली स्ट्रेट लाइन और ये दूसरी स्ट्रेट लाइन, दोनों देखो that is right angle to each other, यानी परपेंडिकुलर टू ईच अदर है जैसा क्वेश्चन में दिया है। और ये पॉइंट पी ये दोनों लाइन से दूर है, 15 mm एंड 25 mm दूर है, मतलब यहां कहीं ना कहीं होगा। ये पॉइंट पी है। तो ये पॉइंट पी से पास होते हुए यहां पे हमें एक hyperbola ड्रॉ करना है, ऐसा ये hyperbola हमें ड्रॉ करना है। ओके, ड्रॉ तो कर लेंगे, लेकिन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट देखो क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गलती कहां पे करते हैं। नंबर ऑफ स्टूडेंट्स गलती ये करते हैं कि वो पूरा क्वेश्चन नहीं पढ़ते, क्योंकि क्वेश्चन के लास्ट में कुछ ऐसे स्टेटमेंट, कुछ ऐसे वर्ड्स दिए हैं जिनको अगर आपने इग्नोर किए तो आपके मार्क्स कट हो सकते हैं। देखो सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे क्या लिखा है, within 5 mm distance from each line, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इसका मतलब यह है कि जो आपको hyperbola ड्रॉ करना है वो hyperbola ये ये फर्स्ट लाइन और ये सेकंड लाइन, ये जो दो लाइंस आपने ड्रॉ किए हैं परपेंडिकुलर टू ईच अदर वाली, ये दोनों लाइन से ये hyperbola 5 mm दूर रहना चाहिए। आपको ये hyperbola मतलब ये है, ये देखिए यहां पे ये जो नीचे की लाइन है, नीचे की लाइन और hyperbola के बीच में 5 mm का गैप रहना चाहिए, और ये ऊपर की लाइन और ये hyperbola के बीच में भी 5 mm का गैप रहना चाहिए। अगर आपने ये 5 mm का गैप नहीं शो किए तो फिर आपके मार्क्स कट हो सकते हैं, इसलिए ये जरूर से शो करना।
ठीक है, सॉल्यूशन में। और क्वेश्चन को लास्ट तक पढ़ना, क्योंकि क्या है, नंबर ऑफ स्टूडेंट स्टार्टिंग का पार्ट देख लेते हैं, उनको लगता है अरे ये तो आसान प्रॉब्लम है, बना लेते हैं, एग्जाम हॉल के बाहर आते हैं, फिर उनको पता चलता है अरे ऐसा कुछ था, तो वहां पे उनके मार्क्स कट जाते हैं। ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है। तो चलो फाइनली अब हम सॉल्यूशन ड्रॉ करना स्टार्ट करते हैं। ये रफ पार्ट मिटा देते हैं और यहाँ पे अब फाइनली सॉल्यूशन ड्रॉ करेंगे, ठीक है। तो सॉल्यूशन ड्रॉ करने के लिए यहाँ पे डिजिटल बोर्ड पे कुछ ड्रॉइंग इंस्ट्रूमेंट्स है हमारे पास, हम उसका यहाँ पे यूज करेंगे। तो चलो देखते हैं क्या क्या इंस्ट्रूमेंट्स है हमारे पास। तो एक प्रोटेक्टर ले लेंगे, स्केल ले लेंगे, कंपास की अगर जरूरत पड़ेगी तो कंपास की जहां तक जरूरत नहीं पड़ेगी, अगर पड़ेंगी तो हम कंपास का भी यूज कर, कर सकते हैं। सबसे पहले तो हम यहाँ पे स्केल से लाइन बना लेते हैं, ठीक है ना। अच्छा, ये जो लाइंस आपको जो दो लाइंस ड्रॉ करना है, ये कितनी लंबी ड्रॉ करना है, कि, आ, कितनी भी लंबी ड्रॉ करो कोई फर्क नहीं पड़ता, चॉइस आपकी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेंगे, कितनी भी लंबी ड्रॉ करो जैसा हमने कहा। तो ये देखो, ये लाइन को हम नेमिंग दे देंगे, ठीक है। ये हम कहेंगे ओ ए, लाइन को नेमिंग दे दिए, ओके। और अब दूसरी लाइन ड्रॉ करेंगे, इसी के ऊपर आप परपेंडिकुलर आनी चाहिए। तो परपेंडिकुलर के लिए आपको क्या करना है, प्रोटेक्टर का यूज करना चाहिए। ये देखो प्रोटेक्टर हम ये ओ पे रखेंगे, सेट करेंगे और यहाँ 90 डिग्री का एंगल जो है यहाँ पे ले लेंगे। तो ये देखिए, ये 90 डिग्री का हमने एंगल ले लिए। और अब ये 90 डिग्री के एंगल पे हम यहाँ स्केल को सेट करेंगे और स्केल में भी हमारे 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे शो होता है। तो हम यहाँ पे ये देखिए, ये हम यहाँ पे दूसरी लाइन बना देंगे। ये दोनों lines perpendicular to each other है और ये जो दूसरी लाइन है जो है इसको हम कहेंगे ओ बी, ठीक है। ये देखो ओ ए एंड ओ बी दोनों परपेंडिकुलर टू ईच अदर जैसा क्वेश्चन में बोला गया था, ओके। ये परपेंडिकुलर सिंबल शो करने की जरूरत नहीं है, फिलहाल आपको समझाने के लिए शो किया है। अच्छा, अब इसके बाद क्या करना है, अब इसके बाद हमें पॉइंट का पोजीशन शो करना है। Point P 15 mm and 25 mm respectively from two straight lines. अब 15 mm किससे दूर है, इससे 15 mm दूर है कि इससे दूर है, वो क्वेश्चन में तो दिया ही नहीं। मतलब OA से 15 mm दूर है या OB से दूर है, वो दिया है क्या नहीं, तो वो आपके ऊपर है, चॉइस आपकी है। तो हम एक काम करेंगे, OA से 15 mm दूर करेंगे और OB से 25 mm दूर करेंगे, ठीक है। तो आपको यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे आपको स्केल से लेंथ ले लेना पड़ेगा। तो चलो यहाँ पे हम लेंथ जो है हम वो शो करेंगे। तो यहाँ से OB से हम 25 mm दूर लेंगे, ठीक है। सो ये वन, ये टू और ये 2.5 सेंटीमीटर यानी 25 mm, ठीक है। और ट्वेंटी फाइव mm ले लिए और OA से हम 15 mm दूर शो करेंगे, ठीक है। तो ये स्केल नीचे ले लेंगे और यहाँ पे 15 mm दूर हम शो करेंगे OA से। तो डिस्टेंस प्रॉपरली ये वन और ये ये देखिए ये 15 mm पे हमने पॉइंट ले लिए, ओके। और यहाँ पे हम जल्दी से लाइंस बना लेते हैं, जो कि ये ऑलरेडी हमारे पास लाइन बनी हुई है, हम इसी को कॉपी करके जल्दी से बना लेते हैं, ओके। और इसका कलर जो है वो भी हम चेंज करेंगे और ये ओ ए को भी हम एग्जैक्टली पैरेलल यहाँ से ड्रॉ करेंगे। और ये पैरेलल लाइंस ड्रॉ करने के लिए ये देखो, ये जो हम लाइंस ये जो ड्रॉ किए हैं, इस तरह की लाइन प्रॉपरली ड्रॉ करने के लिए आपको रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करना चाहिए। अगर आप रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करके ड्रॉ करोगे तो एग्जैक्टली पैरेलल वो बनेंगी, ठीक है। और आप यहाँ पे अब पॉइंट पी का पोजीशन शो करेंगे। ये देखो, ये पॉइंट पी यहाँ पे हम शो करेंगे। ये दोनों लाइंस जहां पे क्रॉस कर रही है वो है पॉइंट पी, ठीक है, ये है पॉइंट पी। और यहाँ पे डिस्टेंस वगैरह पहले शो कर लेते हैं, then after हम आगे का जो है प्रोसेस स्टार्ट करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने डिस्टेंसेस लिख लिए हैं कि ये 25 mm दूर है और ये हमने 15 mm दूर ऐसा यहाँ पे मेंशन कर लिया है, ठीक है। और अब चलो hyperbola का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करेंगे। लेकिन hyperbola का कंस्ट्रक्शन स्टार्ट करने के पहले एक काम करो, सबसे पहले एक काम करो। क्या काम करो, देखो क्वेश्चन में क्या लिखा था। क्वेश्चन में लिखा था 5 mm distance from each line. जो hyperbola आप ड्रॉ करोगे ना वो दोनों लाइन से 5 mm दूर होना चाहिए। तो ऐसे में क्या करो, सबसे पहले ये line OA and line OB से 5 mm अंदर अंदर और दो लाइंस ड्रॉ करो, ठीक है। तो ये बहुत बहुत जरूरी है ये, अगर आपने ये नहीं करे तो जो है बहुत दिक्कत हो सकती है, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पे हमने स्केल रखे और यहाँ से 5 mm अंदर, ठीक है, ये हमने एक पॉइंट ले लिए और यहाँ पे भी हम 5 mm अंदर जो है पॉइंट ले लेंगे। ये देखो ये 5 mm अंदर यहाँ पे भी हमने, ओके। और अब आपको क्या करना है, ये 5 mm अंदर हम इसी को पैरेलल ले लेंगे। आपको रोलर स्केल या मिनी ड्राफ्टर का यूज करते हुए लाइंस जो है वो इस तरह की ड्रॉ करनी चाहिए, 5 mm अंदर होना ये। और यहाँ पे हम मेंशन भी कर लेंगे, देखो ये लाइन 5 mm अंदर है और यहाँ पे भी हम लाइन जो है 5 mm अंदर यहाँ पे ड्रॉ कर लेंगे और डिस्टेंसेस जो है वो मेंशन कर लेंगे। ज़रूरी है ये मेंशन करना कि ये 5 mm अंदर है। तो ये देखिए, ये हमने 5 mm अंदर यहाँ पे OA के अंदर 5 mm और OB के अंदर भी 5 mm हमने लाइंस ड्रॉ कर लिए है। ये काफी इंपॉर्टेंट है, आपको भी ऐसा ड्रॉ करना है एग्जाम में पहले, hyperbola construction के पहले, क्योंकि अगर आपने इसको इग्नोर किए तो फिर यहाँ पे मार्क्स कट हो सकते हैं, ठीक है। तो ये हमने कर लिया। अब इसके बाद hyperbola construction स्टार्ट करना है। अब देखो कंस्ट्रक्शन में सबसे पहला काम क्या करेंगे, सबसे पहले ये जो आ, यहाँ पे ये जो हमने लाइंस ड्रॉ किए हैं अंदर में, चलो ये लाइंस को भी हम नेमिंग दे देंगे। जैसे ये बाहर का लाइन OA है और ये OB है, वैसे हम इसको कहेंगे CD और इसको कहेंगे EF। और अब देखो, अब इसके बाद क्या करो, ये जो PD है, P के राइट साइड में ये जो लाइन है इसको यहाँ पे डिवाइड करो। अब ये यहाँ पे कितने पार्ट्स लेना है ये चॉइस आपकी है, आप रैंडमली डिवाइड करो, अनइक्वल पार्ट्स हुए तो भी चलता है, मतलब ठीक है ना, इक्वल होना जरूरी नहीं है। तो हम यहाँ पे कुछ पार्ट्स ले लेंगे, जैसे वन टू, ठीक है, ये देखो ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ पार्ट, ऐसे हमने चार पार्ट ले लिए। और पी के लेफ्ट साइड में जो लाइन है CP, ये देखो इसको भी हम डिवाइड कर लेंगे। उधर हमने चार पार्ट ले लिए, इधर हम तीन पार्ट ले लेंगे, एक दो, तीन। और ये जो पार्ट्स है ये अनइक्वल पार्ट्स रहेंगे तो भी चलता है, आपको स्केल से मेजर करने की जरूरत नहीं है। रैंडमली आप कैसे कैसे भी डिवाइड करो, आ, कितने भी लेंथ पर डिवाइड करो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे तो चार पार्ट लो, पांच पार्ट लो, छह पार्ट लो, जितने ले लेना है ले सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम नेमिंग दे देंगे, ये फर्स्ट पार्ट, ये सेकंड पार्ट, ये थर्ड पार्ट, ये फोर्थ पार्ट, ठीक है। इधर हम यहाँ फिफ्थ पार्ट, ओके, ये सिक्स्थ पार्ट और लास्ट में सेवंथ पार्ट, इतने पार्ट्स हमने यहाँ दे दिए, ठीक है। अब इसके बाद का वर्क देखो, आपको इसके बाद क्या करना है, यहां तक समझ में आया आपको। अब इसके बाद जो है आपको स्केल लेना है, ओ से आपको क्या करना है, ये जो ओ है, ओ से वन, ओ से टू, ओ से थ्री, ओ से फोर ज्वाइन करना है। उसी तरह से ओ से फाइव, ओ से सिक्स, ओ से सेवन, ओ से एट ज्वाइन करना है, ठीक है ना। लेकिन जब आप ज्वाइन करेंगे तो ये जो सी डी और ये ई एफ है, ये जहां जहां पे कट होंगे वहां वहां पे देखो ये किस तरह से होता है, हम आपको बताते हैं ड्रॉ करके, ठीक है। और यहाँ पे हम जो कुछ भी कंस्ट्रक्शन कर रहे हैं, ये कंस्ट्रक्शन एज it is ऐसा आपके ड्राइंग बुक में बनेगा ये जरूरी नहीं है, थोड़ा सा कम ज्यादा हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे हम जो ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स का यूज कर रहे हैं, ये जो हमारे पास स्केल है, ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स, ये जो प्रोटेक्टर है, ये एक्चुअली ये सेंटीमीटर या मिलीमीटर में हम ड्रॉ नहीं कर रहे, थोड़ा सा इंचेस या थोड़ा सा कम ज्यादा लेंथ हो सकता है, ठीक है ना, क्योंकि ये ओरिजिनल इंस्ट्रूमेंट्स नहीं है ना जो ड्राइंग बुक में यूज करते हैं, ये डिजिटल बोर्ड के इंस्ट्रूमेंट्स है, तो थोड़ा सा कम ज्यादा हो सकता है, लेकिन आप अपने ड्राइंग बुक में प्रॉपरली ड्रॉ करना सभी इंस्ट्रूमेंट्स के साथ बिल्कुल करेक्टली ये बनेगा, ठीक है। तो चलो अब हम यहाँ पे जैसा हमने कहा लाइंस ड्रॉ करना है, तो क्या करो, ओ से वन ज्वाइन कर दो, ये आपको स्केल से करना है, ओ से वन, ठीक है। फिर ये ओ से टू ज्वाइन करेंगे, ये देखो, फिर ये ओ से थ्री ज्वाइन करेंगे, ठीक है, फिर ये ओ से फोर ज्वाइन करेंगे, ठीक है, फिर ये ओ से फाइव ज्वाइन करेंगे और आगे एक्सटेंड करेंगे। देखो ओ से फाइव ज्वाइन करके आगे एक्सटेंड करो, ओ से सिक्स ज्वाइन करके आगे एक्सटेंड करेंगे, आगे एक्सटेंड करना है। उसके बाद ओ से सेवन ज्वाइन करके आगे एक्सटेंड करेंगे। तो ये देखिए इतना कंस्ट्रक्शन हो गया। अब इसके बाद देखो नेमिंग हम कहां कहां पे देंगे, ये देखो जैसे ओ वन, ओ वन जो, जो आपने ज्वाइन किए तो ये ई एफ के ऊपर यहां पे कट गया, तो जहां पे कटा वो है वन डैश, ठीक है। फिर ओ टू जब आपने ज्वाइन करे तो ये ई एफ के ऊपर यहां पे कट गया, तो ये है टू डैश, ठीक है। फिर यहां पे रहेगा थ्री डैश, फिर है फोर डैश, इस तरह से, ठीक है। One dash, two dash, three dash, ये फोर डैश है ना। उसके बाद यहां पे आपने जब ये ओ फाइव को ज्वाइन करके एक्सटेंड किए तो यहां पे जो पॉइंट मिला ये है फाइव डैश। उसके बाद ओ सिक्स को ज्वाइन करके जब एक्सटेंड किए यहां पे कटा, ये हो गया सिक्स डैश, और ये यहां पे मिला सेवन डैश। ये देखिए इस तरह से हमने नेमिंग दे दी है। अब इसके बाद का कंस्ट्रक्शन सुनो, इसके बाद क्या करना है। ये जो आपने ओ वन बनाए हैं तो ये आपको क्या करना है, ये वन और वन डैश यहां से लाइंस ड्रॉ करना है। वन से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो और वन डैश से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, ठीक है। दोनों जहां पे क्रॉस करेंगे वहां आपको एक क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिलेगा। उसके बाद टू से वर्टिकल लाइन ड्रॉ करो, टू डैश से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करो, उसके थ्रू भी आपको एक क्रॉस सेक्शन पॉइंट मिलेगा। उसके बाद थ्री से वर्टिकल, थ्री डैश से हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ऐसा आपको करना है। देखो आपको करा के बताते हैं, ठीक है। तो ये देखो वन से वर्टिकल लाइन और वन डैश से हॉरिजॉन्टल लाइन, तो दोनों जहां पे क्रॉस करे क्रॉस सेक्शन पॉइंट आपको वहां मिल जाएगा। ये देखो थोड़ा सा ये बारीक कंस्ट्रक्शन है तो हो सकता है हमारे ड्राइंग में थोड़ा सा एरर आ जाए, लेकिन आपको अपनी ड्राइंग बुक में प्रॉपरली ड्रॉ करना है, ठीक है। ये देखो वन से वर्टिकल, वन डैश से हॉरिजॉन्टल। उसी तरह से सेम टू से वर्टिकल, ये देखो, और टू डैश से हॉरिजॉन्टल। उसके बाद थ्री से वर्टिकल और थ्री डैश से हॉरिजॉन्टल, दोनों जहां क्रॉस करे वहां क्रॉस सेक्शन पॉइंट आपको मिलेगा। इसके बाद फोर से वर्टिकल एंड फोर डैश से हॉरिजॉन्टल, बिल्कुल इसी तरह का कंस्ट्रक्शन आपको इधर भी करना है। Five, five dash, six, six dash, seven, seven dash के साथ भी वही करना है। मतलब क्या करना है, फाइव से वर्टिकल, ये फाइव को नीचे लिख लेते हैं ताकि ऊपर हमें कंस्ट्रक्शन करने के लिए जगह मिल जाए। ये सिक्स को भी नीचे लिख लेते हैं। और अब जैसा हमने कहा ये फाइव से वर्टिकल और फाइव डैश से हॉरिजॉन्टल, ठीक है, दोनों जहां क्रॉस करे वहां क्रॉस सेक्शन पॉइंट पे आपको एक पॉइंट मिल जाएगा। उसके बाद ये सिक्स से वर्टिकल और सिक्स डैश से हॉरिजॉन्टल, उसी तरह से सेवन से वर्टिकल और सेवन डैश से हॉरिजॉन्टल, और दोनों जहां क्रॉस करेंगे वहां पे क्रॉस सेक्शन पॉइंट। तो ये देखिए फाइनली हमने सभी यहाँ पे जो पॉइंट्स मिले थे वहां से हमने हॉरिजॉन्टल वर्टिकल लाइंस ड्रॉ करके यहाँ पे कंस्ट्रक्शन पूरा कर लिया है और हमें क्रॉस सेक्शन पॉइंट्स मिल चुके हैं। ये देखो वन और वन डैश जहां पे क्रॉस करे ये है first cross section point, two और टू डैश जहां पे क्रॉस करे ये second cross section point, three और थ्री डैश जहां पे क्रॉस करे ये third cross section point, four और फोर डैश जहां क्रॉस करे ये फोर्थ क्रॉस सेक्शन पॉइंट, ठीक है, फिर यहाँ फिफ्थ क्रॉस सेक्शन पॉइंट फाइव और फाइव डैश का, ठीक है, फिर ये सिक्स, सिक्स और सिक्स डैश का, और ये सेवन, सेवन और सेवन डैश का। अगर आप इसको और डिवाइड करना चाहते हैं तो और आगे डिवाइड करो, जैसे यहाँ पे फाइव सिक्स सेवन एट नाइन जितना आप चाहे उतना, लेकिन आगे चल के जो हमें hyperbola ड्रॉ करना है वो याद रखना, आप भले ही कितने पार्ट में डिवाइड करो लेकिन आगे चल के जो हमें hyperbola यहाँ ड्रॉ करना है वो फाइव एम एम के अंदर रहना चाहिए। अगर वो फाइव एम एम के बाहर निकल गया तो रॉन्ग होने वाला है, मतलब आपको फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, रॉन्ग तो नहीं होगा, फुल मार्क्स नहीं मिलेंगे, आपके मार्क्स जो है वो कुछ ना कुछ कट हो जाएंगे। तो चलो हमने सभी यहाँ पे points cross section point show किया है, ये सभी को हम नेमिंग दे देंगे, जैसे P one, P two, P three, P four है ना, यहाँ पे आएंगे, फिर P five, P P six, P seven ऐसे नेमिंग आएंगे और ये सभी को ज्वाइन कर लेंगे। सभी को ज्वाइन करते ही जो कर्व हमें मिलेगा वो रहेगा एक hyperbola. तो चलो ये हम पहले ड्रॉ कर लेते हैं। अब ये ड्रॉ करने के लिए आपके पास ऑप्शंस है, आप चाहे तो फ्रेंच कर्व का यूज करो, है ना, ऐसे ज्वाइन करने के लिए, या तो आप फ्री हैंड ड्रॉ करो, चॉइस आपकी है। अगर आपके पास फ्रेंच कर्व है और अगर आपको फ्रेंच कर्व यूज करना आता है तो आप आसानी से इसको फ्रेंच कर्व के थ्रू ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर और अगर आप फ्री हैंड ड्रॉ करने में कंफर्टेबल है, अगर आपका फ्री हैंड से प्रॉपर कर्व आता है तो फिर आपको फ्री हैंड करना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। फिलहाल हम यहाँ पे फ्री हैंड ज्वाइन कर लेते हैं क्योंकि ये डिजिटल बोर्ड में फ्रेंच कर्व का ऑप्शन नहीं है और इतना बड़ा मार्केट में फ्रेंच कर्व मिलता भी नहीं है। तो चलो ये हम यहाँ ड्रॉ कर लेते हैं। तो ये देखिए सभी पॉइंट्स को ज्वाइन करते हुए यहाँ पे हमने hyperbola ड्रॉ कर लिया है, लेकिन यहाँ पे ये hyperbola थोड़ा सा शॉर्ट रह गया। हम इसको थोड़ा सा और एक्सटेंड कर लेते हैं। क्यों? देखो हमने यहाँ पे फोर तक ही डिवाइड किया था, अगर हमने फाइव सिक्स सेवन और आगे अगर हमने इस पे पार्ट्स लिए होते तो ये और आगे गया रहता, क्योंकि ये जो hyperbola है ये फाइव एम एम की लाइन को टच होना चाहिए, इधर भी और उधर भी। तो हम एक काम करते हैं, यही कंडीशन में जो हमने जहां तक hyperbola ड्रॉ किया है उसको हम आगे एक्सटेंड कर लेते हैं। जैसे हम इसको आगे एक्सटेंड करेंगे तो फाइव एम एम की लाइन को वो डेफिनेटली टच करने वाला है। ये देखो हम आपको टच करा के बताते हैं आगे, ये देखिए इस तरह से यहाँ पे वो इधर टच करेगा और उसी तरह से यहाँ पे भी हम इसको एक्सटेंड कर लेते हैं। ये देखो यहाँ पे टच करेगा, इसको पूरा कर लेते हैं, थोड़ा सा नीचे लेके इसको प्रॉपरली सेट कर लेते हैं। तो ये देखिए फाइनली हमने सॉल्यूशन कंप्लीट कर लिया है। hyperbola को थोड़ा सा हमने एक्सटेंड किया है, ये देखिए, ताकि 5 mm की लाइन को वो टच हो जाए यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, ठीक है। अगर आपको एक्सटेंड नहीं करना है तो यहाँ पे आप पार्ट्स को एक्सटेंड करो, जैसे आपने फोर तक लिए फाइव सिक्स सेवन एट, यहाँ पे भी आप चाहे तो एक्सटेंड करो, कोई दिक्कत नहीं है। आप कोई भी थ्रू करो, बस आपको ये ध्यान में रखना है कि hyperbola फाइव एम एम की लाइन को टच रहना चाहिए, उसके नीचे नहीं जा, जाना चाहिए और इधर नहीं जाना चाहिए, ठीक है। और फाइनली क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये पूरा सॉल्यूशन बन के तैयार है। एग्जाम में जब आप ऐसा सॉल्यूशन ड्रॉ करोगे तो आपको फुल मार्क्स मिल जाएंगे, लेकिन ड्रॉ करते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। क्या सुनो, आपको ये जो लाइन है ओ ए एंड ओ बी, ये आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है, it means ना ज्यादा डार्क ना ज्यादा फेंट। उसके बाद ये जो लाइन है C D and E F, ये भी आपको सेमी डार्क ड्रॉ करना है, ठीक है। Then आपको जो hyperbola है वो आपको डार्क पेंसिल से ड्रॉ करना है, ओके। और रिमेनिंग जो कंस्ट्रक्शन है वो आपको फेंट पेंसिल से ड्रॉ करना है। ये जो आपने ड्रॉ किया ना O one, O two, O three, O four, then one, one dash, two, two dash, three, three, three dash, ये सब कुछ आपको फेंट पेंसिल से ड्रॉ करना है। और पूरा hyperbola ड्रॉ होने के बाद हर क्रॉस सेक्शन पॉइंट को नेमिंग जरूर देना। देखो यहाँ पे हमने दिया है, यहाँ पे पॉइंट पी ये जरूर शो करना, then P one, P two, P three, P four, P five, P six, P seven, इस तरह से ये आपको डार्क पेंसिल से शो करना है। और एट the last आपको डायमेंशन भी शो करना है, जो दिया हुआ था twenty five M M, fifteen M M, ये सेमी डार्क शो करना है, ठीक है, इस तरह से। तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग पूरा सॉल्यूशन बन के तैयार है। I hope आपको ये पूरा सॉल्यूशन समझ में आया होगा, कैसे हमने ड्रॉ किए हैं, किस तरह से हमने यहाँ पे डिवाइड किए, कैसे कंस्ट्रक्शन किए, और सबसे इंपॉर्टेंट क्या था इसमें, जो एग्जाम में अगर ये प्रॉब्लम रिपीट होता है तो आपको ये जरूर चेक करना है कि 5 mm ऐसा लिखा हुआ है कि नहीं। अगर लिखा है तो फिर वो शो करना, और अगर नहीं लिखा है, अगर ये पार्ट नहीं दिया है, सिर्फ इतना ही अगर पार्ट दिया है, तो फिर आप जो है ये hyperbola कितना भी एक्सटेंड या कितना भी एक्सटेंड करो या कितना भी शॉर्ट ड्रॉ करो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आपको तो फुल मार्क्स मिलना तय रहेंगे। ठीक है, तो ये था how to draw hyperbola ये टॉपिक का UNIVERSITY एग्जाम में पूछे जाने वाला most important question number one. इसके आने वाले दिनों में हम इसके और भी नंबर ऑफ प्रॉब्लम स्टडी करेंगे ताकि इसकी और अच्छे से प्रैक्टिस हो जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.